हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए Current Affairs को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और आज कुछ इंटरनेशनल और नेशनल Current Affairs को मिक्स करेंगे। ईयरली Current Affairs से ध्यान रखना, हम लोग 2023 के जुलाई से लेके दिसंबर को कवर कर रहे हैं। गरबा, जैसा कि आप देख ही रहे हो, ये गरबा अब तो सिर्फ गुजरात में रहा नहीं, वहाँ से इंडिया के अलग-अलग कोनों में आ गया है। यूनेस्को, यूनेस्को, यूनेस्को का फुल फॉर्म आपके सामने है। फुल फॉर्म इसलिए याद कीजिए कि आगे जाके आपको कई फुल फॉर्म देखने पड़ेंगे। यूनेस्को मतलब United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. इन्होंने क्या किया है, गरबा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत घोषित किया है। गरबा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत घोषित किया। इसको लेकर फैक्ट ये है, फैक्ट ये है कि यूनेस्को की एक बैठक हुई है। यूनेस्को की यूनेस्को, यूनेस्को की अंतर सरकारी कमेटी यानी इंटर गवर्नमेंटल कमेटी की बैठक हुई किस पर? तो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के संरक्षण हेतु, यानी यूनेस्को की जो ये बैठक थी वो बैठक इनटेंजिबल, यहाँ पे फुल फॉर्म लिखा है, इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज के लिए ये बैठक हुई, उसको सेफगार्ड करने के लिए बैठक हुई। और बैठक कौन सी बैठक थी? एटीन्थ बैठक थी। कहाँ हुई? कसाने में हुई। कसाने कहाँ है? तो कसाने बोत्सवाना में है, ठीक है। तो इसकी 18वीं बैठक कसाने के बोत्सवाना में हुई। अब इसमें टोटल 51, देखो टोटल 51 जगहों को अमूर्त विरासत में शामिल किया गया। अब आपके दिमाग में दो वर्ड आएगा, एक आएगा इंटेंजिबल और एक होता है टेंजिबल। एक होता है अमूर्त और एक होता है मूर्त। मूर्त का मतलब क्या होता है? मूर्त का मतलब वैसी चीजें जिसको देखी जा सके। देखो Current Affairs भी ना क्लियर तब होता है जब आप चीजों को थोड़ा समझ लें। तो मूर्त का मतलब क्या होता है? उस वैसी चीजें जो देखी जा सके। जैसे मान लो आगरा का ताजमहल देख सकते हो आप, दिल्ली का लाल किला देख सकते हैं आप, होयसल के मंदिर देख सकते हैं आप। तो इस तरह के उसके अंदर मूर्तियां आएंगी, चित्र आएगा, जो भी आर्किटेक्चर स्थापत्य है वो आएगा। अमूर्त का मतलब क्या होता है? अमूर्त का मतलब बेसिकली होता है कल्चर, कल्चर जो हमें पूर्वजों से मिले या जो हमारी पीढ़ी ने डेवलप किया। तो पूर्वजों से मिला हुआ कल्चर भी और जो हमारी पीढ़ियों ने डेवलप किया उसको भी उसके अंदर शामिल करते हैं। तो जो ये बैठक हुई अभी एटीन्थ बैठक बोत्सवाना के कसाने में, तो 51 नए कल्चर को, नए अमूर्त कल्चर को इसके अंदर शामिल किया गया। तो जैसे ही ये चीजें हुई तो टोटल अभी 140 देशों की 693, 693 विरासतों को शामिल किया गया है, 693। अब एक और चीज ध्यान रखिएगा, जो इनकी, इनका जो अमूर्त विरासत होता है ना, उसको जब ये शामिल करते हैं तो इसकी भी इनके पास कैटेगरी होती है।
इसकी कैटेगरी होती है। अभी हुआ क्या, जब 51 था, उस 51 में 41 को इन्होंने किस कैटेगरी में शामिल किया? इन्होंने 41 को representative list of intangible culture heritage of humanity, यानी मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची, रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट के अंदर। तो रिप्रेजेंटेटिव लिस्ट किसके लिए? मानवता की अमूर्त विरासत के लिए। उसके अंदर अब बचे कितने? छह। तो छह को किसमें किसमें डाला है? List of intangible cultural heritage in need of urgent safeguard. It means what? अविलंब संरक्षण चाहिए। तो अविलंब संरक्षण की आवश्यकता वाली सूची के अंदर इन्होंने छह अमूर्त विरासत को शामिल किया है। तो दो अलग अलग टर्म हो गए ना, एक हो गया अविलंब सुरक्षा, यानी जिसको अर्जेंट नीड की जरूरत है, उसको बचाने की जरूरत है। एक नॉर्मल जो है मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि, यानी पहले से चलता आ रहा है, वो हमारे हमको रिप्रेजेंट कर रहा है, तो उसके लिए ये चीजें हैं। तो दो लिस्ट के अंदर एक में 41, एक 6। ये आपको जानना नहीं है, बस आपको ये इसको बताने के लिए किया गया है कि इसके इनके अंदर दो लिस्ट हैं। एक तो मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत जो ठीक है चलता आ रहा है, उसको कोई डेंजर नहीं है वो, तो उसमें डाल दिया। और एक है कि जिसको नहीं इमीडिएट उसको प्रोटेक्ट करने की जरूरत है, तो उसके लिए उसको उसके अंदर डाल देते हैं। अब सवाल मन में आएगा कि गरबा किसमें गया भैया, गरबा किसमें गया? तो गरबा कहीं भी कोई इंडेंजर्ड नहीं है जिसको सेव करने की जरूरत है, तो गरबा इसी 41 के लिस्ट के अंदर है। यानी <clears throat> गरबा जो है मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है। अब सवाल है ये जो गरबा आया तो क्या गरबा अकेले आया? नहीं। अच्छा, गरबा क्या होता है पता है? पहले तब और फैक्ट्स की बात करेंगे। गरबा का क्या मतलब होता है? कहीं भी ऐसे शुरू हो जाए? नहीं, गरबा का मतलब ऐसा नहीं होता कि आप कहीं भी शुरू हो जाए। एक्चुअली गरबा का मतलब ये होता है, गरबा जो है ये खास करके कल्चरल और रिलीजियस टाइप का डांस है जो एक ओकेजन पे डांस किया जाता है। नॉर्मली नवरात्रि में ये किया जाता है। गुजरात में गरबा मनाया जाता है और जगह दुर्गा पूजा होता है, तो वहां पे दुर्गा पूजा नहीं होता, वहां गरबा होता है। गरबा में एक शब्द है जिसको कहा जाता है गरबो, जी ए आर बी ओ, गरबो। पहले इसको देखो, उसको कहा जाता है गरबो, जी ए आर बी ओ। इस गरबो का मतलब होता है, ये गरबों से ही ये गरबा निकला। गरबों का मतलब होता है गर्भ, यानी ये गोल यहाँ पे आपने देखा, ये गोल गोल होता है, इसके बीच में एक दीप जलती रहती है, ठीक है, इस बीच में एक दिया जलता रहेगा और इसी के चारों ओर ये लोग नाचेंगे। तो बेसिकली कहा यह जाता है जो गरबो होता है वो गोलाकार छेद वाला मटका होता है और इंसान और उसके अंदर एक दिया रखा रहता है। तो इंसान एक मटका है, बॉडी उसका मटका है और अंदर का आत्मा उसका दिया है। ऐसा कॉन्सेप्ट लेके हम लोग चलते हैं।
अब जब गरबा की बात आएगी तो गरबा जो है, सॉरी, गरबा जो है वो भारत की अभी रिकॉर्ड की बात करें तो पंद्रहवा ऐसा प्लेस है, पंद्रहवा ऐसा है जिसको अमूर्त, अमूर्त यानी इनटेंजिबल लिस्ट के अंदर डाला गया है। फिफ्टींथ है, पंद्रहवा है। इसके पहले चौदह ऑलरेडी डाले जा चुके हैं, फोर्टीन्थ ऑलरेडी डाला जा चुका है। उसमें मैं आपको ईयर वाइज बता देता हूं, फटाफट याद कर लीजिए। 2008 में क्या किया गया तो रामलीला पहला, कुट्टियम, कुट्टियम एक संस्कृत नाट्यशाला है, वैदिक मंत्र मंत्रोच्चार करने का तरीका, इसको भी डाला गया है। 2009 के अंदर क्या गया है तो रम्मन, रम्मन जो है ना गढ़वाल हिमालय के अंदर रिलीजियस एक कल्चर है, रिलीजियस एक उत्सव होता है, फेस्टिवल है, उसके अंदर उसको डाला गया है। इसके अलावा 2010 के अंदर क्या डाला गया, 2010 में कालबेलिया का नाम सुना है आपने, राजस्थान का लोक नृत्य है और डांस है, तो कालबेलिया को शामिल किया गया है। मुडी एट्टू, मुडी एट्टू केरल का अनुष्ठानिक रंगमंच और नाट्य नृत्य नाटक है, तो मुडी एट्टू केरल का है, 2010 के अंदर डाला गया है। और एक छऊ डांस होता है, जनजाति जो है झारखंड के खास करके वो करते हैं, तो झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा के अंदर ये छऊ डांस किया जाता है। 2012 के अंदर किसको शामिल किया गया है? 2012 में लद्दाख में जो वैदिक मंत्रोच्चार होता है ना, और बहुत ही कमाल का होता है, एकदम गूंजता है वो, और ढम ढम की आवाज़ भी आती है, और वहाँ पे मतलब वो अपने जो बौद्ध ग्रंथ है उसका उच्चारण करते हैं बड़ी संख्या में, तो इसको शामिल किया गया। 2013 की अगर हम बात करें तो मणिपुर में संकीर्तन, संकीर्तन शब्द है, मणिपुर में ढोल बाजे के साथ बजाया जाता है, उसको शामिल किया गया। 2014 में आप लोग बहुत नहीं जानते होंगे, जंडियाल गुरु का ठठेरा, ये अक्सर हाँ क्या होता है, ये, ये एक मतलब पारंपरिक, मतलब इसको ऐसे आप देख सकते हो कि पीतल और तांबे का बनाया गया बर्तनों का एक शिल्प कला होता है। इसके अलावा मतलब यहाँ पे लोग ढोलक वोलक बजाते हुए गाते हुए जाते हैं, तो ये होता है पंजाब का जंडियाल गुरु का ठठारा दो टू थाउजेंड फोर्टीन में। 2016 में योग को डाला गया, योग भी चला गया है, याद रखिएगा। 2016 में नवरोज भी गया है, नवरोज को मत भूल जाइएगा। 2017 में कौन गया? कुंभ का मेला। 2021 में कलकत्ता का जो दुर्गा पूजा का मेला है वो, और 2023 में हमारा गरबा गया है। इस तरह से अब ये जो अमूर्त विरासत है, अमूर्त विरासत का अंतर सरकारीय समिति है, ठीक है, यानी intergovernmental committee of UNESCO for the safeguarding and of the intangible cultural heritage, तो भारत इस अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के अंदर मेंबर चुना गया है 2022 में, और ये 4 साल के लिए मेंबर रहेंगे तो 2026 तक यहाँ पे रहेंगे। टोटल 24 मेंबर इसके अंदर होते हैं जो इसकी चुनाव करते हैं। हो गया। तो यहाँ पे फैक्ट्स जो आपको याद रखना है, गरबा को डाल दिया गया है, 140 देशों का टोटल 693 इसके अंदर इंक्लूड है। भारत की बात करें तो गरबा फिफ्टींथ है, यानी 15 जो है वो अमूर्त सूची के अंदर डाला गया, और वो भी भारत को, गरबा को जो डाला गया है वो प्रतिनिधि सूची में डाला गया है, इंडेंजर्ड वाले सेफगार्ड सूची में नहीं डाला गया है। हो गया। चलिए ग्वालियर और कोझिकोड को भी देख लेते हैं। ग्वालियर और कोझिकोड को जो डाला गया है, सॉरी, को जो डाला गया है ग्वालियर, एक मिनट, ग्वालियर और कोझिकोड को जो डाला गया है, देख लो स्टेशन ग्वालियर जंक्शन कोझिकोड, तो ऐसे थोड़ा सा याद रहेगा आपको, है ना। इसको जो डाला गया है उसको यूनेस्को ही, यूनेस्को ही जो फुल फॉर्म है वो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, यूनेस्को का ही है यूसीसीएन, ठीक है, यूनेस्को का ही यूसीसीएन है। तो यूसीसीएन के द्वारा इसको जारी किया गया है, UNESCO creative cities network. You का मतलब हो गया क्या है, यूनेस्को, फुल फॉर्म यही होगा। फिर सिटीज, क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क, अब थोड़ा सा समझ लीजिए यूनेस्को, इसको हिंदी में कहते हैं यूनेस्को की रचनात्मक शहरों का नेटवर्क, यानी ऐसे शहर, ऐसे दुनिया के टाउन जो किसी खास चीजों के लिए जाने जाते हैं, उसको यूनेस्को का सीसीएन नेटवर्क के अंदर डाला जाता है, क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क यानी रचनात्मक शहरों के नेटवर्क में डाला जाता है। और इसके अंदर खास करके यूनेस्को का जो अभी का क्राइटेरिया है उसमें सात तरह का अगर क्राइटेरिया पूरा, सात तरह में कोई भी एक तरह का क्राइटेरिया पूरा होता है तो उसको इसमें डाला जाता है। लाइक शिल्प और लोक कलाएं, वहां का लोक फॉर्म, फिल्म, डिजाइन, पाक कला, मीडिया आर्ट, साहित्य और संगीत, इन आधारों पे इसको डाला जा सकता है। अभी हुआ क्या, ये जो यूनेस्को है, अच्छा ये भी आप जान ही लो, यूनेस्को के महानिदेशक कौन है, आंद्रे अजोले, ठीक है, आंद्रे अजोले यूनेस्को के महानिदेशक हैं। अभी हुआ क्या कि विश्व धरोहर मतलब ये जब चल रहा था 31 अक्टूबर 2023 को, तो टोटल 55 शहरों को इसके अंदर शामिल किया गया, ठीक है, टोटल 55 शहर शामिल हुए, जिसमें भारत के दो शहर शामिल किए गए हैं। अब जब ये शामिल हुआ तो टोटल मिला दिया जाए तो 100 से अधिक देश हैं जिसके लगभग 350 के आसपास शहरों को ओवरऑल इसके अंदर शामिल किया गया, जिसमें भारत का कोझिकोड एक है और ग्वालियर दूसरा है। कोझिकोड को क्यों लिया गया, तो याद रखिएगा कोझिकोड को लिटरेचर के कारण, साहित्य की कैटेगरी में ये कोझिकोड गया है। ग्वालियर क्यों गया है, संगीत के लिए गया है, वहां बताने की जरूरत है नहीं, जैसे ही ग्वालियर आएगा ग्वालियर घराना आ जाएगा। अब क्या ये जो कोझिकोड है केरल का, पहले तो ध्यान रखिएगा केरल का है, साहित्य के लिए ये गया है, इसको साहित्य के शहर के रूप में मान्यता दी गई है। और एक और खासियत इस कोझिकोड के साथ क्या जुड़ गया कि साहित्य की कैटेगरी में शामिल होने वाला कोझिकोड पहला शहर है।
साहित्य की कैटेगरी में कोझिकोड शामिल होने वाला पहला शहर है। दूसरा, कोझिकोड के अंदर केरल साहित्य महोत्सव हर साल मनाया जाता है, तो ये हो गया आपके इंपॉर्टेंट फैक्ट। इसके अलावा जो कोझिकोड है उसको यूनेस्को के साहित्य शहर के रूप में, ये हमने बता दिया आपको, शामिल किया गया। It's cool. अब चलते हैं थोड़ा सा ग्वालियर की तरफ। ग्वालियर की तरफ, ये ग्वालियर है। ग्वालियर आपको पता है संगीत के लिए जाना जाता है, तो ग्वालियर जो संगीत के लिए जाना जाता है वहां पे बैजू बावरा का नाम सुना होगा, संगीत सम्राट तानसेन का नाम सुना होगा, तो इसके कारण इसको शामिल किया गया है। ग्वालियर संगीत के शहर के रूप में शामिल हुआ और इस तरह से जो ग्वालियर और कोझिकोड शामिल हुआ तो टोटल संख्या अब आठ हो गई है जो इस रचनात्मक सिटीज, क्रिएटिव सिटी के लिस्ट के अंदर जिसको शामिल किया गया है। अब 2015 में जयपुर, फिर जयपुर, उसके बाद वाराणसी उसी साल 2019 में मुंबई फिल्म के लिए, अच्छा दोनों ही दोनों जयपुर और वाराणसी संगीत के लिए, मुंबई 2019 में फिल्म के लिए, हैदराबाद पाक कला बिरयानी पाक कला के लिए, 2021 श्रीनगर, श्रीनगर शिल्प और लोक कला के लिए। तो इस तरह से इनको इसके अंदर शामिल किया गया। अब ग्वालियर और कोझिकोड है। धोर्डो गांव, धोर्डो गांव, धोर्डो गांव आपको देखना है। अब धोर्डो गांव को हम लोग करते हैं, देखिए धोर्डो गांव ये देख रहे हैं। अब इसको देखते ही आपको समझ में आ गया धोर्डो गांव कहाँ है। ये रेड कलर कहाँ का दिख रहा है, गुजरात का सबसे पहला फैक्ट, दूसरा कच्छ में है, ठीक है, पहला गुजरात में, दूसरा कच्छ में। तो जैसे ही कच्छ का नाम आएगा तो इस तरह के कल्चरल एक्टिविटी का नाम तो आ ही जाएगा। तो इससे अब धोर्डो को रिलेट कीजिए, धोर्डो को इससे अब रिलेट करो, ठीक है, रिलेट करना सीखिएगा तो ज़्यादा ईजी होगा। अब ये है क्या, तो ये है वो कच्छ। अब देखो U N W T O, U N W T O संयुक्त राष्ट्र यानी यूनाइटेड नेशन का W T O world tourism organisation, ठीक है। यूएन का मतलब UN United State, United Nation sorry, संयुक्त संयुक्त राष्ट्र, और डब्ल्यू टी ओ का मतलब क्या है, तो विश्व पर्यटन संगठन, वर्ल्ड टूरिज्म Organisation हो गया। अब यूएनडब्ल्यूटीओ ने क्या किया, जो भारत का, गुजरात का या कच्छ का जो धोर्डो गांव है उसको टूरिज्म गांव के रूप में ले लिया।
अभी W U U N W T O का जो 25वां बैठक था, ट्वेंटी फिफ्थ बैठक था, वो समरकंद, ये आपको जानना चाहिए क्योंकि ले लिया है ना इंडिया को। समरकंद कहाँ है? उज्बेकिस्तान में। तो समरकंद जो उज्बेकिस्तान में, वहां पे ये मीटिंग हुई। उस दौरान पर्यटन गांव की लिस्ट जारी की गई। ये जो लिस्ट है ये तीसरी बार जारी किया गया है। तो ये जब लिस्ट किया गया तो धोर्डो को उठा लिया गया, टोटल 54 गांव को शामिल किया गया, उसमें गुजरात के कच्छ का धोर्डो भी है। कच्छ के महान रण में स्थित ये ढोडो, धोर्डो, धोर्डो में इसी यही वो गांव है जहां कच्छ का रण हर साल मनाया जाता है। और ये एक आ, कच्छ का जो रण है ना, ये इसको कल्चरल उत्सव है, ये ये रिलीजियस नहीं है, सब नहीं, कल्चरल उत्सव है। कल्चर के तौर पे वहाँ के जो वहाँ के जो फोक ट्रेडिशन है, डांस फॉर्म है, इन सबको वहाँ दिखाया जाता है। और आपको पता होना चाहिए कि अभी जो जी ट्वेंटी का जो चर्चा चला था बहुत तेज, तो जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता हुई थी भारत ने जो की थी, तो उसका पहला पर्यटन कार्य समूह जो टूरिज्म का जो अलग से विंग है कार्य समूह का, उसकी बैठक धोर्डो में ही करवाई गई थी। खैर, तो इसके अब अब यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है, U N W T O, right. U N W T O ने 2021 में ही भारत के गांव को ले लिया था और वो था पोचमपल्ली, ठीक है। 2021 में ही भारत ने गांव को लिया जिसका नाम था पोचमपल्ली। एक्चुअली पोचमपल्ली तेलंगाना के अंदर है और भारत का सिल्क शहर, सिल्क सिटी ऑफ इंडिया के रूप में जाना जाता है और 2023 जाना जाता है, यहां तो हो गया। दूसरा गांव ढोडो है, इन दोनों को शामिल कर लिया गया, ठीक है, इन दोनों को शामिल कर लिया गया। देखिए जब वहां ऐसे ही महोत्सव होता है ना, जब होता है तो। अब एक और शहर है जिसको 2023 में, जिसको कहते हैं मडला, मडला, मडला गांव है मध्य प्रदेश का। मडला को इन्होंने क्या किया है, इन्होंने W N, W N W T O ने मडला को भी लिया जरूर है, लेकिन इसको सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव अपग्रेड कार्यक्रम, ठीक है, सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव में शामिल नहीं किया, उसके अपग्रेड कार्यक्रम में शामिल किया है। सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव में शामिल नहीं किया, उसके अपग्रेड कार्यक्रम के अंदर शामिल किया है। पहली बात। दूसरी बात, दूसरी बात कि 2022 में खोनोमा, 2022 में जो खोनोमा कोहिमा नागालैंड का है, उसको भी इसके अंदर शामिल किया गया था। अब आप कहोगे कि भैया ये अपग्रेडेड कार्यक्रम क्या है, तो एक्चुअली अभी ये पूरी तरह से जो उनका सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव है उसका दर्जा तो उनको नहीं मिल सकता, लेकिन एक हद तक वो वहां तक पहुंच गए हैं। तो जब उनको ये कैटेगरी में डाला जाता है तो वो बूस्टअप होंगे और थोड़ा सा क्राइटेरिया पूरा करके उसके अंदर आने जाने के लिए। तो इसके कारण पहले खोनोमो कोहिमा नागालैंड को भी इसके अंदर लिया गया था और अब मध्य प्रदेश को लिया गया है, और ये दोनों अपग्रेडेड कार्यक्रम के अंदर शामिल है। तो खैर इसको बहुत ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, इतना काफ़ी है। धोर्डो को याद कीजिए। मैं आपको दरअसल अब मेरा काम समझाना है ना, तो हम समझाने का काम तो करेंगे ही। अब इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में संघर्ष हो गया भाई।
इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में संघर्ष हो गया। अब सवाल है कि इजराइल और फिलिस्तीन जो लड़ रहे हैं और मर रहे हैं, अब तो खैर अभी रुक गया है तब तक कुछ समय से, अस्थायी युद्ध विराम। अब देखो, ये जो देख रहे हैं ना आप, ये वाला पूरा हिस्सा, ये वाला, ये है पूरा इजराइल। उसके बीच में ये जो आप देख रहे हैं ये है फिलिस्तीन। अब इसको देखिए यहाँ पे, इसलिए मैंने दोनों मैप को, ये पूरा जो देख रहे हैं नीचे तक ना, ये पूरा इजराइल है और ये वाला जो हिस्सा है ये फिलिस्तीन है, ठीक है, ये वाला हिस्सा फिलिस्तीन है। अब इजराइल और फिलिस्तीन के बीच में आज से तो झगड़ा है नहीं। इजराइल एक छोटा सा आया था, फैलते फैलते बहुत फैल गया और बाकी सबको सिकोड़ दिया। तो ये, ये तो इजराइल और फिलिस्तीन बेसिकली यरूशलेम की समस्या को लेकर इनका पुराना लड़ाई झगड़ा है, वो चलता ही रहता है। और यरूशलेम एक ऐसा जगह है जो इस्लाम, ईसाई और यहूदी तीनों के लिए उतना ही पवित्र है। अब हुआ क्या कि आज की कहानी नहीं है, 1948-49 के अंदर ही इजराइल और अरब के बीच में युद्ध हो चुका है। दोनों ने अपने अपने दावे किए। अब इसमें जो पश्चिमी जेरूसलम था इजराइल अरब युद्ध में, तो इजराइल ने पश्चिमी जेरूसलम उठा लिया और जॉर्डन ने पूर्वी जेरूसलम को ले लिया। अब यरूशलेम कहाँ है इसको भी देखना होगा। इमेज क्लियर नहीं है ना। Okay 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 okay, actually इसको अगर थोड़ा आपको दिख रहा है, ये देखो जॉर्डन है, ये वेस्ट बैंक है, यही वाला हिस्सा, ये जो पीला वाला देख रहे हो ना, ये यरूशलेम का ही हिस्सा है। ये बेसिकली ये पीला वाला जो देख रहे हैं ये यरूशलेम का हिस्सा है। तो यरूशलेम को जॉर्डन ने ले लिया। बाद में क्या हुआ, इजराइल ने, बाद में क्या हुआ, अब देखो जब जॉर्डन ने ले लिया था, बाद में इजराइल ने पूर्वी यरूशलेम को जॉर्डन को भगाया वहां से। यहां पे देखिए जॉर्डन है, देखिए यहाँ पे ये जॉर्डन इसको कब्जा कर रखा था। अब जॉर्डन को इजराइल ने भगाया और उस पर अधिकार कर लिया, ठीक है, अधिकार कर लिया। अब उसको ये क्या कहता है, ये पवित्र राजधानी के रूप में मानता है। कौन? यरूशलेम। फिलिस्तीन जो है वो पूर्वी यरूशलेम को अपनी राजधानी के रूप में देखते हैं। अब दिक्कत है कि पूर्वी यरूशलेम से जॉर्डन को तो इजराइल ने भगा दिया और वो चाहते हैं, वो उनको अपना एक पवित्र राजधानी देखते हैं। इस फिलिस्तीन भी नहीं छोड़ना चाहते हैं, वो चाहते हैं उसको भविष्य की राजधानी के रूप में देखना। तो दिक्कत यही है। अब यहाँ पे जो मूल फिलिस्तीनी है वो गाजा और वेस्ट बैंक, ये देख रहे हैं, ये वेस्ट बैंक और गाजा, इन दो जगह पे हैं। अब दिक्कत ये है कि गाजा पट्टी पे है हमास का अधिकार। अब ये जो गाजा पे हमास का अधिकार है ये रह रह के परेशान कर देता है इसको। इसको फिलिस्तीन का, इसके बाद हमास का कहना है फिलिस्तीन को ले, सॉरी इजराइल के लिए कि तुम ना अपने पुराने साइज में चले जाओ, यानी 1967 वाला जो तुम्हारा साइज था छोटा वाला, वहां चले जाओ। अब इजराइल छोटा होना चाहेगा कभी भी, तो इसको लेकर और पूर्वी यरूशलेम को लेकर जो इजराइल का शुरू से इंटेंशन रहा है, तो वो उसको एक फ्री, माने पूर्वी यरूशलेम जो है उसको स्वतंत्र इजराइल का स्वतंत्र फिलिस्तीन की राजधानी बनाना चाहता है। अब इसको लेकर इन दोनों के बीच में लगातार तनाव चलता रहता है। हुआ यह क्या हमास ने क्या किया, इसराइल पे हमला कर दिया। हमास ने इसराइल पे लगातार हमला किया रॉकेट का, कहा जाता है 200 से ऊपर का हजार हजार तक का रॉकेट छोड़ा गया। तो उस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड रख दिया गया और फ्लड की तरह ही उन्होंने रॉकेट लॉन्च किया स्टार्टिंग में, ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड नाम दिया। अब जब ये चीज हुई तो ये ऑपरेशन को का सांकेतिक मतलब क्या है, इजराइल के द्वारा अल अक्सा मस्जिद पे, जो अल अक्सा मस्जिद एक्चुअली एक पवित्र जगह है जो जिसको लेकर बहुत सारी मान्यताएं हैं, तो उस पर हम लोग नहीं जाएंगे। तो अल अक्सा एक पवित्र मस्जिद है, उस पर इजराइल के द्वारा जो कार्रवाई की गई थी उसके खिलाफ एक तरह से विरोध करते हुए इस ऑपरेशन का नाम उन्होंने क्या रखा, अल अक्सा। तो अल अक्सा फ्लड के नाम से इन्होंने ऑपरेशन लॉन्च किया और हमास ने क्या किया, इजराइल पर रॉकेट दाग दिया। इसके बदले इजराइल को मौका मिला, इजराइल ने ऑपरेशन आयरन स्क्वाड चलाया, ऑपरेशन आयरन स्वार्ड्स। तो ऑपरेशन आयरन स्वार्ड्स का मतलब तलवार, स्वार्ड्स चलाया और शुरू हो गया ड्रामा इन दोनों का। उसके चक्कर में एक प्रपोजल आता है यूनाइटेड नेशन में, ये ध्यान रखने की बात है, ये ध्यान रखना है, यूनाइटेड नेशन में एक प्रपोजल आता है इसको रोकने के लिए, ठीक है। तो 120 देशों ने इसको लेकर वोट किया। इस वोट में 14 देश खिलाफ में थे कि नहीं, आ, मतलब अगेंस्ट में थे कि नहीं होना चाहिए वॉर। 45 देश देश जो थे ना शामिल ही नहीं हुए, वो झंझट ही नहीं लिए भैया किसकी तरफ रहे। और इसमें कूटनीतिक तरीके से भारत भी है, यानी इंडिया भी 45 देशों में है जिन्होंने उस पर, जिस जो उस दिन, उस दिन था ही नहीं। तो ये सारा था, इसराइल अमेरिका ने ऑब्वियसली विरोध किया था। तो ये सारे फैक्ट्स हैं। देखो इंडिया के कौन, इंडिया क्लियर है यहाँ पे। इंडिया कहता है कि टू स्टेट, यानी फिलिस्तीन भी रहेगा और इसराइल भी रहे, दोनों अपने अपने हिसाब से बात कर ले और अपना दायरा तय करके वहां पे रहे। तो ये सारी चीजें हुई। अब जब मामला फंस गया, लड़ाई शुरू हो गई, तो इसराइल से लोगों को बाहर निकालना था क्योंकि लगातार बमबारी हो रही थी, बहुत स्थिति स्टार्टिंग में खराब हो गई थी। तो भारत के द्वारा ऑपरेशन अजय चलाया गया। जैसे पहले ऑपरेशन गंगा चलाया गया था ना, तो ऑपरेशन अजय चलाया गया और इंडियंस को सुरक्षित इंडिया लाया गया। तो ये सारे फैक्ट्स इससे जुड़े हुए हैं। तो इतना काफी है, हो जाएगा इतने से। चलो आगे चलते हैं। शांति निकेतन और होयसल की बात थोड़ी कर लेते हैं। देखो शांति निकेतन और होयसल में भी यूनेस्को घुस चुका है, यानी यूनेस्को ने दो UNESCO UNESCO United Nation Education Scientific and Cultural Organisation, it means UNESCO. UNESCO जो है वो आउटस्टैंडिंग यूनिवर्सल वैल्यू यानी उत्कृष्ट सार्वभौमिक मूल्य, यानी यूनेस्को ने बहुत ही कमाल का, यानी वो ऐसे जगह जो वर्ल्ड के धरोहर के रूप में शामिल होने चाहिए, आउटस्टैंडिंग है, उनको वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर शामिल करता है। तो यूनेस्को के द्वारा इंटरनेशनल कन्वेंशन जो हुआ था उसके अंदर लीगल प्रोटेक्शन उनको प्राप्त है, और जब भी किसी को वर्ल्ड हेरिटेज साइट घोषित किया जाता है तो एक तरह से वो प्रोटेक्शन के अंदर आ जाते हैं। तो अगर दूसरा देश कोई अटैक भी कर रहा है ना, तो ये ध्यान रखना होगा कि अगर वो यूनेस्को का मान्यता प्राप्त है तो उसको नुकसान ना पहुंचाए। अब औपचारिक रूप से जब ये हो जाता है तो वैश्विक सांस्कृतिक एवं प्राकृतिक धरोहर के संरक्षण का जो अभिसमय है, यानी कन्वेंशन जो किया गया था concerning the protecting of the world culture and natural heritage के नाम से किया गया था। और एक और चीज़ है वो ये है कि ये जब लागू हुआ 1975 में ये सब लागू हुआ था, उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। 195 टोटल इस सेक्शन के अंदर देश हैं, भारत भी इसके अंदर शामिल है। चलो अब इतना फैक्ट्स पढ़ेंगे तब तो याद ही रह जाएगा। अब यहाँ पे यूनेस्को के अंदर, यूनेस्को की देखिए फोर्टी फिफ्थ जो इंपॉर्टेंट है वो सुन लीजिए, बाकी नोट्स में आपको मिल जाएगा। फोर्टी फिफ्थ आम बैठक हुई, आम बैठक फोर्टी फिफ्थ होती है। और कहाँ बैठक होती है भाई? तो ये रियाद में होता है। रियाद कहाँ है सबको मालूम है, रियाद जो है सऊदी अरब में है। इस बैठक में एक नहीं टोटल 52, 42, 42 जगहों को इसके अंदर शामिल किया गया है। सुन लीजिए अच्छे से, 42 जगहों को शामिल किया गया है। चलिए आगे चलते हैं, यहाँ पे क्लियर करते हैं। 42 को जो शामिल किया गया, इस 42 में देख लो फिर से, 33 कल्चरल, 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 उसके बाद 9 नेचुरल, तो 33 कल्चरल 9 नेचुरल हो गए टोटल 42, 42। अब वर्ल्ड के अंदर अगर हम बात करें दुनिया में अभी एक सौ वन सिक्सटी एट को मिला के 168 देशों में एक सौ अड़सठ देशों का लगभग ग्यारह सौ निन्यानवे, तो लगभग क्या टोटल ही eleven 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 M L eleven nine nine, यानी ग्यारह सौ निन्यानवे जो शहर हैं ये इस लिस्ट के अंदर ऑलरेडी आ चुके हैं ग्यारह। अब अगर इस 1199 को तोड़ो, जिसको तोड़ने की जरूरत नहीं है, बट सुन लीजिए एक बार, 933 कल्चरल साइट है और 227, 227 नेचुरल साइट है, एंड लास्ट में बचा 39, तो 39 मिक्स्ड साइट है, ठीक है, मिक्स्ड स्थल है। तो ये फैक्ट हो गए। अब यहां कहां छोड़ के जाएं, भारत का दो शांति निकेतन और होयसल मंदिर, सो दो शांति निकेतन होयसल। देखिए याद रखिएगा, ये जो शांति निकेतन है, ये शांति निकेतन है, ये 41 है और ये 42 है, तो टोटल 42 शहरों को शामिल किया गया है। तो 42 होयसल है, 41 शांति निकेतन है। ये फैक्ट्स याद रखना है। इसमें भी क्या है मालूम है आपको, 34 जो है ना, ये 42 में जो 34 है वो हमारा कल्चरल साइट है, 34 कल्चरल साइट है, 7 जो है वो नेचुरल साइट है, एक मिक्स साइट है, अभी वो भी आपको हम बता देंगे। तो ओवरऑल ये सारी चीजें हैं। अगर हम भारत की विश्व धरोहर सूची की संख्या की बात करें, ओवरऑल नंबर मतलब रैंकिंग में क्या आता है, तो रैंकिंग में देखो सबसे पहले तो इटली आता है। इटली का 50 प्लस है, यानी 59 शहर इटली के हैं। भारत के अभी कम है, टॉप 50 में भारत अभी नहीं गया है, तो 42 है। इस हिसाब से भारत का रैंक सिक्स्थ है, यानी अच्छा खासा हम लोग भी एंट्री मार चुके हैं उसके अंदर।
अब थोड़ा शांति निकेतन को देखें। शांति निकेतन इस तरह से, शांति निकेतन, ये देखो विश्व भारती यूनिवर्सिटी। शांति निकेतन पश्चिम बंगाल में है, पश्चिम बंगाल के बीरभूम ज़िले के अंदर है। <clears throat> और अभी गाँव ही है, गाँव जैसा ही वहाँ बसा हुआ है। और 1921 में 1921 में शांति निकेतन विश्व भारती के नाम से यूनिवर्सिटी में चेंज हो गई। विश्व भारती यूनिवर्सिटी के अंदर जाएँगे तो ये देखने को मिलेगा, जो आप लोग गए होंगे आपको पता होगा। तो विश्व भारती यूनिवर्सिटी के रूप में चेंज हो चुका है और 1951 में इसको सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी बना दिया गया। इतना ही नहीं, इसको राष्ट्रीय महत्व का के संस्थान का दर्जा भी दे दिया गया। राष्ट्रीय महत्व के संस्थान का दर्जा भी दे दिया गया। बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट है, खुले में पढ़ो, खुले में घूमो। अब तो खैर बहुत सारे बिल्डिंग्स बन गए, उसमें लोग पढ़ते भी हैं। कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा था इसका। शांति निकेतन के बाद होयसल आते हैं। होयसल आप देख रहे हो, अलग अलग टाइप्स ऑफ टेंपल। होयसल मंदिरों का एक समूह है। इसके अंदर होयसल मतलब मंदिरों का एक सीरियल प्रॉपर्टी है, क्रमिक समूह है। इसके अंदर कर्नाटक में तीन मंदिर मेनली शामिल हैं। तीन मंदिर के अंदर पहला कौन है भाई? तो पहला देखिए, चेन्ना केशव मंदिर। पहला है चेन्ना केशव मंदिर। अब ध्यान रखना, चेन्ना केशव मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। चेन्ना केशव मंदिर, अच्छा होयसल है तो होयसल डायनेस्टी के द्वारा, राजवंश के द्वारा बनाया गया था। तो चेन्ना केशव मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है। दूसरा जो है वह है होयसलेश्वर मंदिर। होयसलेश्वर मंदिर जो है वो एक हिंदू मंदिर है और भगवान शिव को समर्पित है। तीसरा, तीसरा ये जो है वो केशव मंदिर है। केशव मंदिर भी विष्णु जी को ही समर्पित है और कावेरी नदी के किनारे है। वैसे भी ये कावेरी नदी के किनारे ही तो है, वैसे भी कावेरी नदी के किनारे है। अब पूरा लिस्ट का नाम आप क्या सुनना चाहेंगे, आपको अच्छा नहीं लगेगा इतना लंबा सुनना, और सुनने में आपको याद भी नहीं होगा। मैं सात और आठ जगह को बता देता हूं। पहला का मिश्रित, मिक्स्ड का के लिए बताया था ना, यूनेस्को के एक मिक्स्ड साइट के अंदर एक है, तो मिक्स्ड साइट के अंदर काजीरंगा आता है, ठीक है। प्राकृतिक स्थल की बात कर लें तो उसमें भी काजीरंगा, केवलादेव, मानस, सुंदरबन, नंदा देवी, फूलों की घाटी, पश्चिमी घाट, great Himalayan national park Himachal Pradesh वाला, ये प्राकृतिक स्थल के अंदर है। बाकी सब कल्चर के अंदर है, ठीक है, बाकी सारा कल्चर के अंदर है। और कल उसका लिस्ट मैं आपको दे देता हूं, आप उसको देख लीजिएगा। इतना काफी है। चलिए आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे अब हम।